उधर बिहार से एक दिल दहला देने वाली घटना सामने आ रही है दोपार देड़ बजे के करीब पटना सिविल कोर्ट में एक ट्रांसपार्मर विस्पोर्ट हुआ है जिस समय कम से कम तीन वकील जखनी हो गए है और एक वकील जिनके उमर 50 वर तेवेंदर कुमार बताई जा करी में उस समय फैसले देखे जा रहे थे एक जोड़दार धमाका हुआ जिसमें काफी लोग समझ से परे रहा कि हुआ क्या है सब लोग अपनी जान बचाने के जद्दों जहद में इधर उधर भागने लगे और अफरात अफरी का माहोल माहोल पैदा हो गया जब तक चीज ना को कही न कही लापरवाही के रूप में देखी जाए या एक हाथसा देखा जाए उत्तर पदेश में भी विजली अभी हाली में उच्छी दिनों की बात है कि गाजीपुर में एक बस जो है वो बरातियों से भरी बस जलकर रात हो गई थी कही न कहीं बिजली कर्मचारिय कि काफी लापरवाही देखने को मिल रही है सरकार क्या कुछ करती है इस खैसले पर तो बिहार में बहुत ही कुल घटना हुई है जिसमें एक ट्रांसपार्मर विस्पोर्ट हुआ है और पचास वरसी वकील देविंदर कुमार के रूप मात हो गई है और जो साथी घायल है इसमें एक नकील की हालत गंबीर मताई जा रही